Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए देखिए ये इतने सारे thalposh लेके आई हूँ। ये सभी thalposh का लिंक आपको है ना मेरे चैनल पे मिल जाएगा और कुछ का लिंक मैं ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में भी देने की कोशिश करूँगी, तो आप वहाँ से भी देख लेना। ये सारे के सारे thalposh आपको मेरे चैनल पे मिलेंगे और मैंने ना इनका पुर फुल ट्यूटोरियल बनाया हुआ है जिसमें ना बहुत आसानी से आपको दिखाया हुआ है। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि सारे ही जो देखिए ये फर्स्ट वाला देखिए कितना आसान है और मैंने सारे के सारे thalposh जो हैं वो क्रोशिए से बुने हुए हैं, सारे ही क्रोशिए के हैं। तो आप एक एक करके ये 25 thalposh हैं और जितने ये thalposh यहाँ रखे हैं ना ये काफ़ी ऊंचा हो रहा था तो मैंने कुछ साइड में भी रख दिए, एक एक करके मैं आपको दिखाती जाऊंगी। वो फर्स्ट था, अब ये तो ये देखिए ये मेरा सेकंड वाला thalposh है जो है ना मैंने काफ़ी बड़ा और है ना घुमावदार बनाया था। ये देखिए आप खुद भी देख सकते हैं। तो ये मेरा सेकंड वाला thalposh था। ये मैंने ना चकोर बनाया था जो बिल्कुल अलग था और flower से बनाया था, ठीक है। उसके बाद में ना मैंने ये वाला बनाया था जो मैंने अलग अलग color की ऊन लेके उससे हमने ये पूरा बनाया। तो ये देखिए मैं सारे के सारे एक साइड में रख देती हूँ और फिर आपको एक एक करके ना पूरे दिखाती हूँ। तो ये आपने देख लिया था, ये चकोर वाला जो मैंने ना फूलों से बनाया था और ये जो मैंने काफ़ी बड़ा बनाया था और ये बहुत ही घुमावदार था। तो ये वाला आप देख चुके हैं, ये आप देख चुके हैं। तो ये तीनों हम इधर साइड में रख देते हैं, ठीक है, ऐसे साइड में रख देते हैं। उसके बाद में ये मैंने अलग अलग है ना पत्तियां बना के तब ये बनाया था। ये देखिए इसमें ना ये सारी पत्तियां अलग अलग बनाई थी, उसके बाद में ये फूल बना के तब मैंने ये पूरा बनाया था। तो ये भी काफ़ी अच्छा बना था। उसके बाद में ये चकोर वाला thalposh था जिसमें मैंने ना बीच में ये छोटी छोटी बुंदकियां दी थी ये इसमें, और ये बहुत सिंपल था और काफ़ी जल्दी ये बन गया था। उसके बाद में ना रखते हैं मैंने ये flower वाला बनाया था जिसमें मैंने ऊपर से अलग से ये flower लगाए थे, एकदम सिंपल सा था, बस इसमें ऊपर से मैंने ना ये flower लगा दिए थे, ठीक है। तो इसमें भी हम इसे इस तरह से हमने बनाया था। ये मेरा काफ़ी सुंदर और सबको बहुत पसंद आया था, सभी ने जिसने भी इसे देखा था, अभी ये रख के ऐसा हो गया है, लेकिन जिसने भी इसे देखा था ना उसे सबको ये बहुत पसंद आया था, क्योंकि एक तो इसका यूनिक ब्लू इस पे yellow पे बहुत अच्छा लग रहा था, एकदम अलग सा लग रहा था और ये काफ़ी अच्छा सभी को बहुत पसंद आया था। और इसमें व्यूज़ भी आपने ना काफ़ी पसंद किए थे, काफ़ी दिए थे। तो ये इसमें ना मैंने ये वाला Thalposh जिसमें मैंने ना अलग से ये flower लगा के लगाए थे और ये सिंपल था। और ये मैंने ना फोर प्लाई की wool थी उससे बनाया था, तो ये काफ़ी जल्दी बना था। और ये मैंने उनके लिए बनाया था कि जैसे हम पूजा में जाते हैं तो white मतलब रेड को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो उनके लिए। तो मैंने उसमें ये भी बताया था कि ये white की जगह आप किस तरह से है ना color लगा सकते हैं। तो ये वाला हमारा वो thalposh था। ये मेरा बटरफ्लाई वाला thalposh जो सब मतलब इसके व्यूज़ इतने थे ना कि सभी को इतना पसंद आया था, एकदम बटरफ्लाई। और जैसे ये निकालते हैं ना, ये ऐसे ऐसे दिखती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये काफ़ी सुंदर है ना, सभी को बहुत पसंद आया था। ठीक है, एक मैंने इसके बाद इसे भी साइड में रख देते हैं। ये देखिए मैंने ये सिंपल सा बनाया था डोरी वाला, देखिए ये यहाँ पे डोरी और बीच में मैंने ये हार्ट बनाया था, बहुत ही प्यारा सा। ये देखिए एकदम सिंपल सा thalposh था और ये सभी आसानी से इसे बना सकते थे। तो ये वो वाला था। इसके बाद में हमने ना ये डिज़ाइन वाला सिंपल सा छोटा सा है ना, इसमें ये मैंने सिर्फ डबल क्रोशिया बनाए हुए हैं और ये वाले हमने ना इसमें डिज़ाइन बनाया था। इसमें भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। वैसे तो मैं ज़्यादातर सभी बहुत आसान बनाती हूँ, लेकिन ये काफ़ी आसान था और सभी को पसंद भी आया था। तो एक ये वाला हो गया। उसके बाद में हमारा एक ये छोटू सा जो मैंने ना अपनी टेबल के लिए बनाया था, ये देखिए एकदम छोटू सा और एकदम सिंपल सा। इसमें ना कोई ऐसा नहीं था कि ज़्यादा नहीं वर्ड लगे थे, लेकिन ये चीज़ इसकी बहुत पसंद आई थी सभी को, तो ये भी काफ़ी अच्छा लगा था। ठीक है, उसके बाद में हमने मेरा सबसे मोस्ट favorite ये मोर वाला thalposh, इतना प्यारा है ना ये, जो भी देखता है वो यही बोलता है कि बहुत ही सुंदर है। ऐसे मैंने ना कई बना के, दो तीन बना के मैंने सबको दिए हैं। अभी ये मेरा एक बचा हुआ है क्योंकि जो भी देखता है वो ही एकदम ले लेता है कि मुझे ये दे दो, तो मुझे ये मैं उन्हें दे देती हूँ। तो ये मैंने दोबारा फिर से बना के ना ये रखा हुआ है क्योंकि मुझे भी ये बहुत पसंद आया था। तो चलिए इसे रख देते हैं। अब मैं ना दूसरा दिखाती हूँ, जो ये मेरा मोस्ट पॉपुलर thalposh है, जो सभी ने ना इसके व्यूज सबसे ज़्यादा है क्योंकि ये सबसे आसान सा था और एकदम सुंदर सा है। तो ये आसान की होने की वजह से ही इसके है ना सबसे ज़्यादा व्यूज़ मेरे इसी वाले के हैं। और ये देखिए, ये मैंने ना सेम उसी पैटर्न पे बनाया था।
जिसमें मैंने ना बीच में ये लगाए थे और साइडों में ये। इस तरह से मैंने ना ये बनाया था। और मैं इतना बता दूं आपको कि ये बना बहुत जल्दी था, क्योंकि यहाँ पे भी और ये भी मैंने ना थ्री प्लाई की wool लगाई थी और जब ना wool थोड़ी मोटी हो जाती है तो वो काफ़ी जल्दी बन जाता है। तो ये मैंने ना थ्री प्लाई की wool से बनाया था, ठीक है। उसके बाद में मेरा रोज़ flower वाला thalposh, ये देखिए, जिसमें मैंने छोटे छोटे ये रोज़ लगाए थे और सभी को ये रोज़ है ना आसान थे क्योंकि ये काफ़ी, और वैसे इसमें ना कोई ज़्यादा है ना स्टिचिंग मैंने नहीं रखी थी। ये ट्रिपल क्रोशिया से ही मैंने पूरा का पूरा बनाया था और ट्रिपल क्रोशिया क्योंकि ना थोड़ा होता है तो वो जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए ना काफ़ी अच्छी है और ये छोटे छोटे से एकदम क्यूट से हैं जो मैंने इसमें ना रोज़ flower लगाए थे। तो ये हो गया। उसके बाद में ये दिए वाला thalposh जो मैंने diwali स्पेशल में बनाया था, दिए वाला thalposh, ये देखिए इसमें ना दिए बने हुए थे। मेरा ये एक दिया मैंने ना निकाल दिया था, शायद मैंने कहीं पे लगाया था, क्या हुआ था वो मुझे याद नहीं। नहीं, यहाँ पे ना जहाँ पे मैंने ये बिछाया था उसके पास में मुझे कोई रखना था तो ये ऊंचा हो रहा था, इसलिए मैंने ये यहाँ से निकाला था। तो ये देखिए छोटू छोटू से दिए वाला thalposh जो है ना diwali स्पेशल था और diwali के टाइम पे ना ये काफ़ी मेरे काम आया था और ये सभी को भी अच्छा लगा था। और इसमें ना ये मैंने ना अलग से बना के ना सुई से टाँके हुए हैं, जो मैंने दिए बनाए थे ना वो अलग से ही सुई से ये टाँक के तब मैंने ना इसमें लगाए थे और ये मैंने पूरा डबल क्रोशिया से ऐसे ही बना लिया था, ठीक है। उसके बाद में मेरा ये वाला thalposh, ये देखिए इसमें मैंने ना ये छोटी छोटी पत्तियां बनाई थी इस तरह की, ये देख रहे हैं ना, ये पत्तियां बनाई थी। इसके बीच में भी मैंने ये छोटे छोटे ना दिल बोल सकते हैं, दिल के आकार में मैंने ये बनाया था। ये यहाँ से इसलिए दिख रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे ना इसमें phool लगाया था, अभी मैंने वो phool हटा दिया है, लेकिन ये इसमें बीच में phool था और ये ऐसे इस तरह से था। तो आप खुद भी देख सकते हैं ये छोटे छोटे दिलों वाला काफ़ी अच्छा और आसान ये thalposh था। और इसे ना मैंने अपनी बची कुची ऊन, जो मेरे पास थोड़ी थोड़ी ऊन बच जाती है ना, मैंने उससे ये बनाया था, ठीक है। तो ये भी काफ़ी सबको अच्छा लगा था। एक मेरा ये thalposh, ये मैंने काफ़ी टाइम पहले बनाया था, अप्रोक्स मुझे लग रहा है एक साल के करीब हो गया है, तब मैंने ये ना thalposh बनाया था। और ये तब है ना सभी को काफ़ी मतलब पसंद भी आया था। और मुझे ना इसकी है ना इंस्टाग्राम पे काफ़ी ने पिक भेजी थी, चार पांच पिकें भेजी थी कि मैम हमने ये बनाया है। तो जिस जिसने ये बनाया था उन्होंने भी काफ़ी सुंदर बनाया था और वो काफ़ी सारी पिकें है ना उन्होंने भेजी थी कि हमने ना बना के इस तरह से रखा है। तो ये ये वाला हो गया। उसके बाद हमने ना ये वाला thalposh, ये देखिए, ये मैंने दो color से बनाया था और दोनों ही color इसमें काफ़ी अच्छे लगे थे और देखने में ये काफ़ी ऐसा लगता है कि ये कितना मतलब हार्ड है और अच्छा कितनी मुश्किल से बनेगा, लेकिन ये काफ़ी आसान था। और जिसने भी ये बनाया था प्रिया जी थी जिन्होंने मुझे ना इसकी पिक भेजी थी और उन्होंने ये बनाया था और उनका ये काफ़ी आसानी से ये ना बन गया था और अच्छा भी ये लगा था। तो ये हो गया। उसके बाद में ना मैंने एक ये वाला बनाया था, ये pink और ब्लैक कॉम्बिनेशन डैम गुड लगा था ये सभी को कि इसका कॉम्बिनेशन सबको बहुत पसंद आया था। बस इस पे एक ही कमेंट था कि मैम इसमें ना pink के ये वाले हमें अलग अलग बनाने हैं। तो एक ने मुझे ना पिक भेजी थी जिसने बनाया था, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये वाले हर एक में अलग अलग बनाए थे। जैसे तीन एक color के बना लिए, फिर तीन एक color के बनाए, फिर तीन एक color के बनाए, ऐसे करके उन्होंने बनाया था और उनका भी बहुत सुंदर ये लगा था। तो ये हमारा इस तरह से है ना ये बना था। इसके बाद में ये सूरजमुखी के फूलों वाला thalposh, जिसमें मैंने ना अलग से ये सूरजमुखी के फूल बना के यहाँ पे ना सुई से टाँके थे और इसके बीच में मैंने ये मोतीज लगाए थे और ये भी है ना सभी को काफ़ी पसंद आया था और इसमें ना काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी थे। और इसमें ना क्या था कि सभी को है ना ये वाले फूल ज़्यादा पसंद आए थे। सभी बोल रहे थे कि है ना मैम ये वाले फूल ज़्यादा अच्छे हैं और इन्हें बनाने का तरीका उससे भी आसान है। तो ये आपको है ना फूल बनाने हैं तो फूल की भी वीडियो का लिंक होगा और ये मैंने अलग से बताया था क्योंकि इस वाले thalposh के साथ जब मैंने ये फूल बनाए थे तो थोड़ा जल्दी में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है तो फिर डिमांड होने की वजह से मैंने ये फूल अलग से भी बना के दिखाए थे। तो एक हमारा है ना ये वाला था, एक हमारा ये देखिए टिकलियों वाला thalposh, ये हमने ना छोटी छोटी टिकलियाँ बना के और ये एक साथ करके तब हमने ये जोड़ा था। और इसमें मैं बता दूं, एक मैंने ना ये दो पार्ट में बनाया था ये वाला thalposh, जिसमें एक मैंने टिकली बनानी सिखाई थी और एक में मैंने ये जोड़ना और ये पत्तियां बनानी बताई थी। तो इसमें क्या हुआ था कि जो मेरा टिकली वाला है उसमें अप्रोक्स चार पाँच लाख के करीब के व्यूज़ हैं और सभी को बहुत पसंद आया था। और सभी ने, किसी ने तो है ना ये है ना टी कोस्टर, जो हम टी कोस्टर रखते हैं ना उनकी जगह ये टिकलियाँ ऐसे यूज़ की थी, क्योंकि ये बीच में ना आप कप रख सकते हैं और ये इस तरह से ये डिज़ाइन था। तो ये इसके ना का अच्छे से ये यूज़ काफ़ी में हो गया था ये तो। इसमें ना ये बनाने के बाद भी ये काफ़ी अच्छा लगा था और मुझे भी ये बहुत पसंद था। तो चलिए इसी तरह से ना मेरे ये सारे के सारे जो thalposh हैं वो मैंने आपको दिखा दिए हैं। इनका सबका वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा। और हाँ मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इसमें ना वो करेंगे, इन सभी वीडियो को है ना मैंने पूरा का पूरा एक प्लेलिस्ट में डाला हुआ है तो आप वहाँ से जाके पूरी की पूरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। नहीं तो आप मुझे बता दीजिए, मैं ना इसमें से ना जो सा आपको पसंद होगा उसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। ठीक है? वैसे मैं इनमें से ज़्यादातर का लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप है ना वहाँ से खोल के देख लेना, तो ये आप वहाँ पे जाके ना देख सकते हैं। और आपको ये ना सारे thalposh मेरे कैसे लगे मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। और मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ जिसमें मैं कुछ नया और आसान आपको बताऊंगी। Bye everyone and thanks for watching.